Ghazalen. परमार्थ का जिज्ञासु शेख तकी हज से लौटते समय तुलसी साहिब की कुटिया में उनसे मुलाकात करने आया। बातचीत के दौरान तुलसी साहिब ने उसके अंदर रूहानियत के लिए तड़प देखी और परमार्थ का सारा भेद उसके सामने खोल दिया। कुरान शरीफ और अन्य मुसलमान फकीरों का हवाला देते हुए तुलसी साहिब ने परमार्थ के हर पहलू का खुलासा किया, जिससे शेख तकी की पूरी तसल्ली हो गई। शेख तकी को संबोधित करके लिखी गई गजलों में सच्ची रूहानियत का सार झलकता है। एक, सुन ए तकी, न जाइयो जिनहार देखना, अपने में आप जलवाए दिलदार देखना। पुतली में तिल है, तिल में भरा राज कुल का कुल, इस पर्दाए स्याह के जरा पार देखना। चौदह तबक का हाल अयां हो तुझे ज़रूर, गाफिल न हो ख्याल से होशियार देखना। सुन ला मकां पे पहुँच के तेरी पुकार है है आ रही सदा से सदाए यार देखना। मिलना तो यार का नहीं मुश्किल मगर तकी, दुश्वार तो ये है कि है दुश्वार देखना। तुलसी बिना करम किसी मुर्शिद रसीदा के, राहे निजात दूर है उस पार देखना। दो, दिल का हुजरा साफ़ कर जाना के आने के लिए, ध्यान गैरों का उठा उसके बिठाने के लिए। चश्मे दिल से देख यहाँ जो जो तमाशे हो रहे, दिल सिता क्या क्या है तेरे दिल सताने के लिए। एक दिल लाखों तमन्ना, उस पे और ज़्यादा हवस, फिर ठिकाना है कहाँ उसके टिकाने के लिए। नकली मंदिर मस्जिदों में जाए सद अफसोस है, कुदरती मस्जिद का साकिन दुख उठाने के लिए। कुदरती काबे की तू मेहराब में सुन गौर से, आ रही धुर से सदा तेरे बुलाने के लिए। क्यों भटकता फिर रहा तू ए तलाशे यार में, रास्ता शाहरग में है दिलवर पे जाने के लिए। मुर्शिदे कामिल से मिल सिदक और सबूरी से तकी, जो तुझे देगा फहम शाहरग के पाने के लिए। गोश बातिन हो कुशादा, जो करे कुछ दिन अमल, ला इलाहा अल्लाह अकबर पे जाने के लिए। ये सदा तुलसी की है, आमिल अमल कर ध्यान दे, कुन कुरान में है लिखा अल्लाह अकबर के लिए।
तीन। अरे ए तकी, तकते रहो, मुर्शिद ने ये पंजा दिया। बेहोश हो मत छोड़ियो, गर चाहे तू जलवा पिया। होगा फजल दरगाह तक, खौफो खतर की जा नहीं। सीधे चले जाना वहाँ, मुर्शिद ने यह फतवा दिया। मंसूर सरमद बू अली और शम्स मौलाना हुए, पहुँचे सभी इस राह से, जिसने कि दिल पुख्ता किया। यह राह मंजिल इश्क है, पर पहुँचना मुश्किल नहीं। मुश्किल कुशा है रूबरू, जिसने तुझे पंजा दिया। तुलसी कहे सुन ए तकी, ये राज़ बातिन है जुदा। रखना हिफाजत से इसे, तुझको निशा ऊँचा दिया।